लेटेस्ट रियूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले नमस्कार बीबी रियूज में आपका स्वागत हैं इस हेरोईं की वजह से आज तक कुम वारे हैं करण जोहर पागलों की तरह करते थे प्यार लेकिन करण जोहर को बॉलिवूड का सबसे कूल डाइरेक्टर माना जाता है अवार्ड फंक्शन हो या फिल्म इवेट हो करण हमेशा किसी ना किसी बजह से सुर्खियों में रहते हैं लेकिन सबसे चौकाने वाली बात ये है कि करण जोहर ने 45 साल के हो चुके हैं लेकिन उन्होंने अभी तक शादी नहीं की है इस बात का खुलासा खुद ट्विंकल खना ने किया है कि स्कूल के दिनों में डाइरेक्टर करण जोहर उन्हें पसंद करते थे और उनसे प्यार करते थे ट्विंकल ने अपनी किताब मेसेज फ़नी बोन्स को लॉंच करने के अफसर पर कहा था कि करण ने इस बात को स्विकार किया था कि वे है मुझ से प्यार करते हैं यह उन दिनों की बात है जब हम कॉलेज में साथ थे करण अकसर कहा करते थे कि वो मुझसे प्यार करते हैं इस मौके पर ट्विंकल खना के पती अक्षे कुमार, मांडिमपल का पाडिया, आमिर खान, सुजेन खान और सुनाली बेंद्रे के साथ साथ करण जोहर भी मौझूद थे करण जोहर ट्विंकल खन्ना से प्यार करते थे और शादी करना चाहते थे हाला कि ट्विंकल उन्हें प्यार नहीं करती थी और उन्होंने अक्षे कुमार से शादी कर ली कहा जाता है इस वज़े से करण जोहर आज तक कुम वारे हैं और उन्होंने शादी नहीं की है ये बात विल्खुल सच है कि करण जहर राजेश खन्ना की बेटी तथा अक्षे कुमार की पतनी ट्विंकल खन्ना से बच्पन में प्यार करते थे वो करण का पहला प्यार है करण और ट्विंकल दोनों ने इस बात को स्विकार किया है कि करण ट्विंकल को स्कूल के दिनों मे पसंद किया करते थे